अस्सलामुअलैकुम, आज मैं आपके साथ Fried Chicken की recipe share कर रही हूँ। बहुत ही क्रिस्पी और मज़े के बनते हैं ये। तो चलो recipe करते हैं स्टार्ट। यहाँ पे मसालों को Dry roast करनी है। इसमें मैंने लिया है वन एंड हाफ़ टी स्पून ज़ीरा और टू टीस्पून है धनिया। Dry roast कर लेंगे और एक दरदरा सा पाउडर तैयार करनी है। Chicken यहाँ पे मैंने 700 ग्राम लिए हैं। उसमें डालेंगे वन टेबलस्पून लेमन जूस। साथ ही इसमें डालेंगे जो पाउडर हमने तैयार की थी वो तकरीबन दो बड़े चम्मच है ये। और वन टीस्पून डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, वन पिंच है red food colour, हस्ब ज़रूरत नमक या फिर वन टीस्पून chaat masala डालेंगे, एक अंडा, एक बड़ा चम्मच ग्रेटेड जिंजर यानी कि अदरक डालेंगे और साथ ही इसमें डालेंगे वन टीस्पून गार्लिक पाउडर, दो बड़े चम्मच है यहाँ पे बेसन रोस्ट की हुई और एक बड़ा चम्मच डालेंगे cornflour. आप चाहे तो अदरक लहसुन की पेस्ट डाल लें एक बड़ी चम्मच। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। जब ये मिक्स हो जाएगी तो तकरीबन आधे घंटे के लिए हम इन्हें मैरिनेट होने के लिए रखेंगे, जिससे कि फ्राई करने टाइम Chicken बहुत ही जूसी और बहुत ही मज़े की बने। Chicken यहाँ पे मैरिनेट हो चुकी है तो इसमें ऐड करेंगे तिल। ये white til है, तकरीबन दो बड़े चम्मच मैंने डाले हैं। आप चाहें तो कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन इससे बहुत ही अच्छी लुक आती है। ये मिक्स हो जाएगी तो उसके बाद डायरेक्टली हमें फ्राई करनी है। ये जो Chicken की recipe आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही मज़ेदार से लगती है, तो एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। देखिए ये मिक्स हो चुकी है, तो चलिए frying की तरफ। तेल को यहाँ पे मैंने प्रॉपरली गर्म कर लिया है। जब इस तरह से बबल्स आ जाए तो Chicken के पीसेस को ऐड कर देंगे। तेल स्टार्टिंग में गर्म होनी चाहिए जिससे कि Chicken बिल्कुल जूसी रहेगी। उसके बाद मीडियम कर देंगे ताकि Chicken अच्छी तरह से अंदर से भी कुक हो जाए और ये बिल्कुल भी कच्ची ना रहे। तो इस तरह से साइड्स टर्न कर देंगे। जब Chicken में कलर आ जाएगी दोनों साइड से तो हीट को मीडियम कर देंगे ताकि Chicken अच्छी तरह से प्रॉपरली अंदर से भी कुक हो जाए। बहुत ही इजी सी recipe है। जस्ट आपने इन्हें frying के टाइम पे थोड़ा सा ध्यान रखना है कि ये तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए या फिर ठंडी नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे देखिए सारे पीसेस फ्राई हो चुके हैं, तो इसे मैं निकाल लेती हूँ। एक पेपर टॉवल पे निकाल ली ताकि एक्सेस ऑयल जो है वो सोक हो जाए। बहुत ही क्रिस्पी सी ये बनी है, तो एक एक करके मैं सारे पीसेस को निकाल ले रही हूँ इस तरह से। Chicken को सर्व करने से पहले यहाँ पे मैंने ठंडा पानी लिया है जिसमें मैंने डाला है प्याज के रिंग्स और साथ ही इसमें डाले हाफ़ टी स्पून नींबू जूस और चला लेंगे जिससे कि प्याज कड़वी नहीं लगेगी। और तकरीबन 10 मिनट के लिए हम ऐसे छोड़ देंगे काउंटर टॉप पे। और ये देखिए बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी सी Fried Chicken रेडी है, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बहुत ही परफेक्टली ये फ्राई हो चुकी है, बिल्कुल जूसी है अंदर से और बाहर से बिल्कुल क्रिस्पी। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ट्राई करें और मुझसे अपनी फ़ीडबैक भी शेयर कीजिएगा। I hope आज की recipe आपको पसंद आई होगी। मिलती एक न्यू recipe में। Till then take care and अल्लाह हाफिज़।